क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं सबसे खास लोकप्रिय कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेष कार्यक्रम में सबसे पहले आप सभी दर्शकों का धनतेरस, नरक चतुर्दशी एवं diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आज इस कार्यक्रम में बात करेंगे कि धनतेरस के दिन झाड़ू को चुपचाप छुपाकर रख दें इस जगह पर, फिर माँ लक्ष्मी खुद पर खुद चलकर आपके पास, आपके घर तक आ जाएँगी। जी हाँ, हिंदू धर्म के अनुसार diwali एक ऐसा त्यौहार है जो देश भर में धूमधाम से मनाया जाता है। गौर मतलब है कि diwali का त्यौहार आने से पहले लोग अपने घर को बड़ी खूबसूरती से सजाते हैं ताकि उनकी diwali ज़्यादा आकर्षक बन सके। अब जाहिर सी बात है कि घर को खूबसूरत बनाने के लिए और सजाने के लिए लोगों को कई तरह की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा अगर diwali की सजावट वास्तुशास्त्र के अनुसार की जाए तो आपकी diwali अधिक सुखमय हो सकती है। जी हाँ, इससे घर की खुशियों में चार चाँद लग जाते हैं। बहरहाल अगर आप diwali में माँ लक्ष्मी को खुश करना चाहते हैं तो आपको अपने घर को वास्तुशास्त्र के अनुसार ही सजाना चाहिए। जी हाँ, माँ लक्ष्मी जी को खुश करने के लिए आपको अपने घर में शुभ लाभ और माता लक्ष्मी के पद चिन्ह आदि चीज़ों का आगमन जरूर करना चाहिए, खरीदारी जरूर करना चाहिए। बता दें कि diwali के दिन इन चीज़ों को घर में सजाना बेहद ही शुभ माना जाता है। आपकी जानकारी के लिए यहाँ बताते हैं कि इन चीज़ों से माँ लक्ष्मी इतनी ज़्यादा खुश हो जाती हैं कि वह आप पर अपनी कृपा जरूर बरसाती हैं।
इसके साथ ही diwali से पहले आपको अपना घर भी साफ सुथरा रखना चाहिए। अब ये तो सब जानते हैं कि घर की सफाई झाड़ू से की जाती है। इसके अलावा बहुत कम लोग जानते हैं कि झाड़ू का संबंध पैसों से होता है। यही वजह है कि शास्त्रों में झाड़ू को पैर ना लगाने की सलाह दी जाती है। वो इसलिए क्योंकि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी भी आपसे नाराज हो सकती हैं। यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो diwali के दिन झाड़ू का भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान होता है। हालांकि आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपको झाड़ू को हमेशा दरवाजे के पीछे छिपा कर ही रखना चाहिए। ऐसा क्यों बोल रहे हैं आपको पता चल जाएगा। वो कहते हैं ना कि इंसान पैसों को हमेशा दूसरे लोगों की नज़र से छिपा कर रखता है, और ऐसे में अगर आप झाड़ू को दरवाजे के पीछे छिपा कर रखेंगे तो इससे आपके घर में खूब बरकत होगी, ऐसा वास्तुशास्त्र में बताया गया है। बहरहाल अगर आप झाड़ू को घर में सही तरीके से रखते हैं तो इससे आपके घर में खूब बढ़ोतरी होती है। इसके अलावा आपको बता दें कि झाड़ू की पूजा धनतेरस के दिन करनी चाहिए। हालांकि कुछ लोग झाड़ू की पूजा करना उचित नहीं मानते हैं क्योंकि इसका इस्तेमाल गंदगी साफ करने के लिए किया जाता है। मगर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धनतेरस के दिन झाड़ू का पूजा करना काफ़ी शुभ माना जाता है। इस दिन नई झाड़ू खरीदने की परंपरा है और इसके साथ नई झाड़ू लाकर आप अपने घर की सफाई सही तरीके से करते हैं और पुराने झाड़ू को इस दिन घर से बाहर कर दिया जाता है। नई झाड़ू को आप प्रणाम करके, माँ लक्ष्मी का स्मरण करके आप अंतरात्मा से, प्रसन्न आत्मा से माता लक्ष्मी को याद करें और उनसे अपने घर में आने के लिए प्रार्थना करें। और इसके साथ ही पूरे घर को साफ सफाई करके झाड़ू को छुपाकर दरवाजे के पीछे या कहीं ऐसे जगह जहां किसी अन्य व्यक्ति की नज़र ना पड़े। और एक और बात कि फिर से बता रहे हैं, झाड़ू पर कभी भी लात ना लगाएं। ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपसे रुष्ट हो जाएंगी। तो झाड़ू को आप इस तरीके से वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि रखते हैं तो आपके घर में निश्चित रूप से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर खुद पर खुद दौड़ी चली आएंगी आपके पास। हम यकीन है कि अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो diwali के रात आपके घर में माँ लक्ष्मी का आगमन जरूर होगा।
diwali से संबंधित, धनतेरस से संबंधित और ज्योतिष एवं अन्य धार्मिक बातों से संबंधित अनेक कार्यक्रम आपको हमारे इस चैनल पर देखने को प्रतिदिन मिलता रहेगा। इसलिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर जरूर करें, लाइक जरूर करें। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।